अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू दोस्तों, कैसे आप सब? मैं हूं शबीना ठाकुर और आप देख रहे हैं Cooking_With Shabin Ali। तो आज हम बनाएंगे ठंडा ठंडा कूल कूल बिल्कुल गर्मी के लिए बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी है। तो ये fruit custard बना रहे हैं हम और बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही ज़बरदस्त बनती है, बहुत टेस्टी लगती है। तो इस गर्मी के मौसम का मज़ा लेते हुए हम इसे बनाएंगे। तो चलिए इस रेसिपी की शुरुआत करते हैं। तो अगर मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ इसे like, share और सब्सक्राइब करना भूलिएगा मत। तो चलिए इस आसान सी रेसिपी की शुरुआत करते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने एक बर्तन में ये आधा लीटर के करीब दूध लिए है और अब इसे अब हम मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे अच्छी तरह से उबलने देते हैं। जब तक ये उबलता है हम यहाँ पर, तो देखिए यहाँ पर हमने अलग से एक बाउल लिए है और इसमें ये हाफ़ कप के करीब दूध डालेंगे। ये नॉर्मल दूध है, रूम टेम्परेचर वाला। और इसे अब इसके अंदर हम ये टू टेबलस्पून ये custard पाउडर डालेंगे। हमने ये वनीला फ्लेवर लिए है, अगर आपके पास और कोई फ्लेवर हो तो आप वो ले सकते हैं। और ये आसानी से किराने, कोई भी किराने स्टोर पर मिल जाता है। अब इसे देखिए अच्छी तरह से मिला लेंगे ताकि इसमें कोई लम्स बाकी न रहे। अच्छी तरह से इसे देखिए हमने मिला लिए है। अब इसे साइड में रख देंगे और देखिए यहाँ पर दूध में भी अच्छी तरह से उबाला आ गया है। फ्लेम को मीडियम में रखेंगे और इसमें ये हाफ़ कप भरकर चीनी डालेंगे, यानी कि ये वेट में 125 ग्राम के करीब है। और आप जितना मीठा पसंद करते हैं आप उस तरह से चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें। और इसे अच्छी तरह से मिक्स करें। अब चीनी भी देखिए अच्छी तरह से घुल गई है। तो अब फ्लेम को मीडियम टू लो रखेंगे और इसमें ये जो हमने custard पाउडर घोल बनाए हैं इसे डालेंगे। थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएंगे और मिलाते जाएंगे और इसमें ताकि इसमें कोई गुठलियाँ ना बने, इसलिए हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके इसे डालेंगे और इसे मिलाते हुए जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर पूरी तरह से अच्छे से मिल गया है custard पाउडर का घोल इसमें। इसमें अब इसे दो से तीन मिनट चलाते हुए पका देना है ताकि जो भी custard पाउडर का कच्चापन है वो दूर हो जाए। तो देखिए यहाँ पर तीन से चार मिनट देखिए custard पाउडर अच्छे से मिक्स हो गया है और ये देखिए हमारा गाढ़ा custard बिल्कुल तैयार हो गया है। ना ज़्यादा गाढ़ा बना है ना ज़्यादा पतला, बिल्कुल इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं। तो अब इसे हम रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो चलिए यहीं पर अब हम फ्लेम को ऑफ़ कर देते हैं और इसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये रूम टेम्परेचर पे अच्छे से ठंडा हो गया है और ये थोड़ा गाढ़ा भी हो गया है। तो इसे अब हम एक बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने एक बड़ा सा बाउल लिए है, इसमें ये देखिए कितना गाढ़ा बना है इसका कंसिस्टेंसी, क्योंकि ये रूम टेम्परेचर पे जब आता है ये तो ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है। तो कोई बात नहीं, इसमें हम फ्रूट डालेंगे तो ये।
तो देखिए यहाँ पर हमने ये अलग अलग किस्म के फ्रूट्स लिए हैं और इसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट किए हैं। तो सबसे पहला हम यहाँ पर ये एप्पल को डालेंगे और एक बाउल भर कर ये हम अंगूर को डालेंगे। अंगूर को भी छोटे छोटे टुकड़ों में हमने कट किए हैं और ये थोड़े से एक कप भरकर हम ये अनार डालेंगे। एक कप हमने केला लिए है, इसे भी डालेंगे। और यहाँ पर हमने देखिए खजूर लिए हैं तो खजूर के बीज निकाल कर इसे भी टुकड़ों में कट किए, इसे डाल देंगे। आप अपने चॉइस का कोई भी फ्रूट ले सकते हैं। तो हमने यहाँ पर एप्पल, अंगूर और सेब और अनार लिए हैं और थोड़ा सा खजूर डाले। खजूर से इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। जब ये मुंह के अंदर, जब हम ये खाते हैं तो ये जब मुंह में आता है तो बहुत अच्छा लगता है। इसका टेस्ट थोड़ा सा अच्छा आता है, तो इसलिए हमने इसमें खजूर डाले हैं। अब इन तमाम चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और इसे अब हम रूम टेम्परेचर फ्रिज में रखेंगे करीब दो से तीन घंटा ठंडा होने के लिए। जब ये बिल्कुल चिल्ड हो जाए तब इसे हम निकाल के आपको सर्व करके बताते हैं। तो देखिए यहाँ पर दो से तीन घंटा हो गया है, हमने इसे फ्रिज से बाहर निकाल लिए हैं। तो देखिए माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त और इतना चिल्ड चिल्ड हुआ है। तो मैंने यहाँ पर देखिए एक गिलास ली हूँ और इसमें ये डालेंगे fruit custard को। तो आप चाहे तो इसे बाउल में भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन हमने इसे इस तरह से ग्लास में सर्व करेंगे। और देखिए यहाँ पर हमने ये fruit custard को सर्व कर लिए हैं और इसका मज़ा ले। इसके ऊपर ये थोड़े से हमने अनार के दाने डाले हैं। और आप इसे इस तपती गर्मी में, गर्मी के मौसम में ज़रूर से ज़रूर एक बार तो ट्राई करें और इसका मज़ा लें। तो मैंने जिस तरह से बनाई हूँ एक बार ज़रूर बनाकर देखें। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे like, share और सब्सक्राइब करना भूलिएगा मत। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए दुआ में याद रखिए। टेक केयर, अल्लाह।